तो गैस आज के इस वीडियो में आपको पांच वाइफाय यूसफुल अप्लिकेशन बताने वाला हूं जो की काफी काम आने वाले हैं और मुस्ट लोग इनको यूस करते हैं अपने वाइफाय नेटवर्क्स को मैनेज करने के लिए वाइफाय को एनलाइज करने के लिए कि आनड़ यूसर से वाइफाय को यूस कर रहे हैं तो यह जो अप पर काफी यूसफुल अप्लिकेशन है जिनको आप अगर यूस करते हैं जो आप वाइफाय अपने वाइफाय नेटवक पर नज़र रख पाएंगे और आपके जो वाइफाय लैटवक है उसके भाड़े में काफ़ी सार चीज़ जो आप जान पाएंगे तो दोस्तों चलिए सबसे पहले आप करते हैं अपने फोन को वाइफा से कनेक्ट एंड देखते हैं कौन से है वो एप्लिकेशन जिनको आप यूज कर सकते हैं तो यहां पर लिस्ट में नंबर बन पर जो एप है वो है राउटर सेट अप पेज तो यह जो एप है आपको गूगल प्लेश्टों पर मिल जाएगा यह बहुत यूसपूल और सिंपल एप्लिकेशन है इस एप की मदद से आप क्या कर सकते हैं आप अपने वाइफा नेटवर आपको मैनेज कर सकते हैं तो चले यहां से अप सिलेक कर लेते हैं राउटर बैंड यहां से जाते हैं तो आप कोई भी कंपनी का आपके पास अगर जो राउटर या फिर वाइफा नेटवक है वह आप यहां पर सिलेक कर लेते हैं यहां से अप सिलेक कर सकते हैं राउटर का पेज है यहाँ पर open हो गया चलिए अज भी स्कुम चलते हैने है इसकेustomeds पर सuk सेटिंस पर आप जा सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं internet सेटिंस है wireless settings है और wireless रिपोटिण case सेुझ सेटिंस है दो wireless settings पर जहेंगे यहाँ पर अपने Wifi password कर सकते हैं औरrich तो युजर मेनेजमेंट है तो युजर मेनेजमेंट में आपके जो router है उसमें जितने भी devices connected होंगे वह आपको यहां पर show हो जाएंगे तो यहां पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं यूजर को आप यहां पर block और deny या फिर कैसा कह सकते हैं permit आप यहां पर कर सकते हैं इसके बाद औ open signal so guys open signal application की मदद से आप क्या कर सकते हैं यहां पर इस जो उपने wifi network है उसका speed test कर सकते हैं चलिए यहां पर speed test करने के लिए आप यहां पर देख सकते है speed test का option है इस पर click करेंगे यहां पर speed test आप कर सकते हैं तो अभी यह जो router यहां पर internet से connected नहीं है okay so इसके बाद अभी हम चलते हैं यहां पर state पर so guys state आप यहां पर check कर सकते हैं कि आपके जो wifi router है वह किस तरह कर जो perform कर रहा है मत्द 3G पर perform कर रहा है 2G पर फिर 4G पर आप यहां पर दिख सकते हैं 100% 4G पर जो signal strength है या फिर जो signal state इसके बाद जो next application है वो है wifi analyzer तो guys wifi analyzer इस application की मदद से आप अपने आसपर जितने भी wifi signal से wifi router से उनको चेक कर सकते हैं कि कि किसका जो signal है वो जादा अच्छा है आ रहा है और किस से signal strength है वो काफी अच्छा है तो आप यहां पर check out कर सकते हैं यहां पर अलग अलग कर सकते हैं यहां पर graph में available है इसके बाद यहां पर ratings है यहां पर access point में अभी भी available है इसके साथ साथ इसमें आपको कुछ जो wifi की जो properties होती है वो भी आप इसमें देख सकते हैं जैसे कि यहां पर mac address आप देख सकते हैं इसमें और जो channel है पर कॉन से channel पर enable wifi network वो आप इस पर check out कर सकते है इसके बाद गर जो next application है वो है हमार पास fing so guys fing application के मतलब से आप क्या कर सकते हैं देखिए इस application के मतलब से आप यहां पर जिस भी wifi network से connected है उससे connected जितने भी devices है वो आप देख सकते हैं और यह जो application है काफी powerful है और इसमें आप देख सकते हैं कि कौन से devices connected हैं और उनको आप block कर सकते हैं manage कर सकते हैं और उनकी जो properties है वो आप देख सकते हैं जैसे कि यहां पर एक device connected है यहां पर तो यह basically router का जो है properties है और चलिए इसको हम देखते हैं यह इस वाली device के बारे में तो इस वाली device के बारे में आप जैसे कि देख सकते हैं यहां पर इसकी जो IP address है वो आप यह एक्सें से जो की perform करना है जैसे की other devices पर अब भी तो मैंने यह वाले device रहा बट other कोई devices उस पर आप क्या कर सकते हैं यहां से remove कर सकते हैं pink कर सकते हैं यहां पर wake on lane कर सकते हैं and find ports उसके जो ports होते हैं वो आप ढूंड सकते हैं तो यह सरी चीज़े आप इसमें कर सकते हैं इसके बाद आप यहां पर देखिए internet का है option है यहां पर तो internet में आप जाके यहां पर internet connection का जो speed आप चेक कर रहते हैं तो अब भी इस वाले wifi network में कोई internet connection नहीं बड़ यह wifi network enable है इसके बाद यहां पर जाएंगे तो यहां पर network है तो network के आप यहां पर location पता कर सकते हैं यहां पर और भी काई सारे features जो की आप यूज कर सकते हैं जो की इसमें available है तो यह थे कुछ usable application जिनकों की आप यूज कर सकते हैं अगर आप यह wifi user है या फिर आपने वाइफर आउटर के बारे में ज्यादा जाना चाहते हैं और detail में जाना चाहते हैं मैनेज करना चाहते हैं अब वह आप चैकड़ कर सकते हैं प्लेलिस अबैले वाले एंड इसमें मैंने बता हुए wifi networks राउटर के बारे में आप जान सकते हैं और सीख सकते हैं